Hi, good morning guys. Welcome to Pandu English Academy. I am Bhagirath Godara. आज हम class 6 के fifth lesson a different kind of school की पार्ट फर्स्ट की स्टडी करेंगे। इस lesson के अंदर हम एक ऐसी school की पढ़ी पढ़, स्टडी करेंगे जिसमें न केवल बच्चों को पढ़ाया जाता है, बच्चों को ये समझाया भी जाता है कि लाइफ में ट्रेजेडी क्या होती है और मिसफॉर्चून क्या होता है। ये बहुत अच्छा lesson है, मैं आपको बताऊंगा आगे इसी lesson के अंदर। सो, जो students इस चैनल पर नए हैं उनसे निवेदन है कि इसको चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, इसके बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको इसके रेगुलर अपडेट मिलते रहें। जब भी नया वीडियो है आपको नोटिफिकेशन इसका मिलता रहे तो नोटिफिकेशन को दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलें। अभी अगर आप देख रहे हैं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन को दबाएं ताकि ये आपका काम पूरा हो सके। आज हम इस lesson में ये पढ़ेंगे, ये एक लेस, lesson जो है वो मिस बीम नाम की एक लेडी है, उसकी school है, उसकी स्टडी की जाती है। उसके अंदर न केवल बच्चों को पढ़ाया जाता है, बच्चों को, बच्चों को ये भी सिखाया जाता है कि लाइफ क्या होती है। जैसे कि हमने देखा है कि लोग ब्लाइंड भी होते हैं, डीफ भी होते हैं, डम भी होते हैं, लैम भी होते हैं, मतलब लोग अंधे भी होते हैं, बहरे भी होते हैं, लंगड़े भी होते हैं, है ना। तो हम उनके बारे में क्या सोचते हैं, है ना। तो ये सब चीज़ें सिखाई जाती है। मतलब क्या है, उस school के अंदर वर्ष में एक बार हर स्टूडेंट के लिए, हर स्टूडेंट के लिए एक साल में एक बार वन डे ब्लाइंड का होगा, वन डे डीफ का होगा, वन डे लैम का होगा, वन डे डम का होगा। ये होगा, ये, ये कब से होगा? जब से वो उठेगा ना तब वो उसी रूप में उठेगा। अगर, अगर उसको डम डे मिला है तो सुबह वो डम के रूप में उठेगा, अगर ब्लाइंड है तो ब्लाइंड के रूप में उठेगा। ऐसा नहीं है कि सुबह उठ के नाश्ता पानी करने के बाद में वो डम बन गया, ऐसा नहीं। Throughout the day 24 hour के वो डम होगा या डीफ होगा या ब्लाइंड होगा या लैम होगा, ताकि उसे पता चल सके कि मिसफॉर्चून होता क्या है, ताकि वो दूसरे की जो भी मिसफॉर्चून उसे मिलता है, जिसे वो देखता है, उसकी परेशानी को समझ सके। इस lesson का यही सारांश है। आगे हम इसकी स्टोरी को पढ़ते हैं, देखते हैं। I had heard a great deal about Miss Beam's school. I का मतलब यहाँ ऑथर, ऑथर कहते हैं कि मैंने मिस्टर बीम की school के बारे में बहुत कुछ सुना है, but not till last week did the chance come to visit. लेकिन लास्ट वीक तक मैं उस school को विजिट नहीं कर पाया था। उसके बारे में बहुत कुछ मैंने सुना था, लेकिन लास्ट वीक मैंने उसको विजिट किया। When I arrived there, जब मैं वहां पहुंचा, there was no one in the sight but a girl about 12। वहां कोई नहीं था, सिर्फ एक लड़की थी जो लगभग 12 ईयर की थी।
Her eyes were covered with the bandage, उसकी आंखों पर बैंडेज लगी हुई थी, लाइक दिस, इसकी आंखें इस तरह से बंद थी। Okay, and she was being and led carefully between the flower beds by a little boy who was about 4 year younger. और उसकी आंखों में पट्टी बंधी हुई थी और एक 4 साल के लड़के के द्वारा उसे फ्लावर बेड के बीच में इधर से उधर तक घुमाया जा रहा था। She stopped and it looked like she asked him who had come. जैसे मैं एंटर हुआ तो रुकी और ऐसा लगा कि शायद उसने पूछा कि कौन आया है। जैसे ऑथर वहां पहुंचा ना तो उसके पहुंचने की उसे आवाज सुनाई दी, है ना, तो बहरी तो थी नहीं, वो तो ब्लाइंड थी, तो उसने पूछा कि कौन आया है। Okay, he seemed to be describing me to her, और ऐसा मुझे लगा कि जो लड़का उसे घुमा रहा था उसने मेरे बारे में उसको बताया। Then they passed on, फिर वो आगे चले गए। This is the blind day for this girl. Okay, आगे हम पढ़ते हैं। Miss Beam was all that I had expected, जो जैसा कि मैंने मिस बीम के बारे में पहले से सोच रखा था वो वैसी ही थी, है ना। कैसी थी वो? Middle aged, full of authority, है ना, yet kindly and understanding like Miss Ben. Miss Beam is this type of lady. Her hair was beginning on the turn grey and she had kind of plump finger that is likely to be comforting on the home, homesick child. Homesick का मतलब क्या होता है? ये एक अलग तरह का वर्ड है, होमसिक को समझिए। अगर मैं मावा-, मारवाड़ी में कहूँ तो कुछ बच्चे बोलते हैं कि मुझे आवड़ता नहीं है, मतलब आपका जी नहीं लगता, का मतलब है कि आप अपने घर के अलावा और कहीं नहीं रह सकते। जब भी आप एक दिन के लिए घर के बाहर जाते हैं आपको घर की याद आती है, तो उसे होम सिकनेस बोलते हैं। उसे क्या बोलते हैं? होम सिकनेस बोलते हैं। यही होम सिकनेस है। I asked her some questions about her teaching methods, है ना। ऑथर कहता है कि मैंने उसके टीचिंग मेथड्स के बारे में कुछ क्वेश्चन पूछे, which I had heard were simples, जो कि मैंने सुने थे, जो बहुत ही सिंपल थे। आगे बढ़ते हैं। No, no more than is needed to help them to learn how to do things, simple spelling, adding, subtracting, multiplying and writing. वो कहती है कि बच्चों को ज़्यादा कुछ सिखाने की ज़रूरत तो नहीं पड़ती है, जैसे सिंपली हमने स्पेलिंग सिखा दी, एडिंग सिखा दी, सब्सट्रैक्टिंग सिखा दी, मल्टीप्लाइंग सिखा दी, राइटिंग सिखा दी। The rest is done by the readings to them and by interesting talks. बाकी चीज़ें उनको पढ़ के सुनाना और उनको इंटरेस्टिंग स्टोरी सुनाना, उन-, उनसे इंटरेस्टिंग बातें करना। During which they have to sit still and keep their hands quiet. जब भी उनको बातें बताई जाती है, कोई स्टोरी सुनाई जाती है, तो उन बच्चों को साइलेंटली बैठना पड़ता था। They are practically no other lessons, उनको और कोई लेसन सीखने को नहीं मिलता था। Just they only do creativity, इस तरह से उनसे एक्टिविटी करवाई जाती थी, उनको सिर्फ एक्टिविटी के माध्यम से ही सिखाया जाता था। ओके, आगे हम पढ़ते हैं।
The real aim of the school is not too much to teach thoughts as to teach thoughtfulness, kindness to other and being responsible citizens. मतलब उस स्कूल का जो रियल एम था वो ये नहीं था कि उनको बहुत कुछ पढ़ाया जाए, लेसन रटवाए जाए, क्वेश्चन आंसर लिखवाया जाए, उनसे उनके एग्जाम लिए जाएँ, उनको अलग अलग तरह के थॉट सिखाया जाए, लोगों के प्रति काइंडनेस कैसे शो करनी ये सिखाया जाए, उनको कैसे एक रेस्पॉन्सिबल सिटीजन बनना ये सिखाया जाए, ऐसा कुछ नहीं था। Look out the window a minute will you. अब ये किसने कहा? मिस बीम ने ऑथर को कहा कि आप विंडो से बाहर देखिए आपको क्या मिलता है। तो ऑथर देखता है, I went to the window, तो कहता है कि मैं विंडो के पास में गया, which overlook a large garden and a playground at the back. मैंने देखा कि बहुत बड़ा गार्डन सजाया हुआ था और एक अच्छा प्ले ग्राउंड भी वहाँ पे था, जैसा ऐसा था। Miss Beam asked what do you see, Miss Beam asked. जैसे मैंने बाहर देखा तो मिस बीम ने पूछा कि आपने बाहर क्या देखा। सो आगे क्या होता है, I see some very beautiful gardens grounds. Author कहता है कि मैंने एक बहुत सुंदर गार्डन देखा था, देखा। I said, ऐसा मैंने कहा, a lot of jolly childrens भी, मैंने जोली हँसी मजाक वाले बच्चे भी वहाँ देखे। It pains मी, ये सब चीजें ना, इन सब चीजों ने मुझे दर्द दिया, दुखी कर दिया। Though to see that they are not all so healthy and active looking. लेकिन पेन इसलिए हुआ क्योंकि जिन बच्चों को मैंने वहाँ पे देखा वो हेल्दी नहीं थे, अच्छे बच्चे नहीं थे, वो हेल्दी और नॉट एक्टिव लुकिंग थे। वो कभी आलसी लग रहे थे, लंगड़े लग रहे थे, अंधे लग रहे थे, ब्लाइंड से लग रहे थे, है ना, ये सब लग रहे थे। When I came in I saw one poor little girl being led about, है ना, she has come trouble with her eyes. Author कहता है कि जब मैं अंदर आया था तो मैंने देखा कि एक छोटी सी लड़की थी जो उसको किसी के द्वारा ले जाया जा रहा था, शायद उसकी आँखों में कोई परेशानी होगी। Now I can see two more with the same difficulties. Author कहता है कि वैसे ही परेशानी कि मैं दो और बच्चे वहाँ मुझे देखने को मिली। And others are the others a girl with a crutch watching the other at play. और एक लड़की और भी मैंने देखी तो जो दूसरे बच्चों को एट प्ले खेलते हुए देख रही थी, गूँगी की तरह खड़ी थी। She seems to be hopeless cripples, ऐसा लग रहा था कि वो एक निर्दयी लड़की है। Childrens are playing like this there. आगे बढ़ते हैं। ऑथर कहता है मिस बीम लाफ्ट। जैसे मैंने कहा कि जैसे मैं स्कूल के अंदर आया तो मैंने देखा कि यहाँ पे बच्चे जो थे अंधे अंधे बच्चे थे, या मैंने ऐसे बच्चे दो और भी देखे हैं, और भी मैं काफ़ी सारे बच्चे देखे हैं जो कोई लैम है, कोई डीफ है, कोई ब्लाइंड है, कोई डम है, कुछ और है। तो इस बात को मिस लैम ने सुनकर के उसको हँसी आई। ओ no she said, she is not lame, वो वास्तव में लंगड़ी नहीं थी। See this, this is only her lame day, ये उसका लेम डे था। मैंने बताया था ना कि स्कूल में हर बच्चे को स्पेशल डे सेलिब्रेट करना पड़ता था। The others are not blind इधर, जो और आप देख रहे हैं ना आँखों की पट्टी बांधी, वो भी अंधे नहीं है। It is their blind day, ये उनके लिए आज ब्लाइंड डे है। I must have looked very surprised for she laughed again. जब वो दोबारा उसने बताया कि ये उनके लिए ब्लाइंड डे है, डीफ डे है, तो मैं सरप्राइज रह गया कि ऐसा भी हो सकता है क्या। So such type of school Miss Beam run. Okay, so ये एक प्रैक्टिकल तरीका था बच्चों को सिखाने का कि डेम ब्लाइंडनेस क्या होती है, डीफनेस क्या होती है, डीफ वाले आदमी को किन किन परेशानियों का सामना करना पड़ता है, ये सब कुछ उनका एक अलग तरीका था। आई थिंक वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स के बीच में इसे शेयर भी करें, इसे फॉलो भी करवाएं। मेरे इस चैनल पर क्लास सिक्स एंड ट्वेल्थ तक की SST और English के सभी लेसन्स के वीडियो विद क्वेश्चंस आप, आपको मिलेंगे। इसके अलावा मेरे चैनल पर आपको English grammar में article, narration, modal, active voice, passive voice, tense और भी जितने भी ग्रामर के टॉपिक हो सब टॉपिक्स आपको मिलेंगे। English कंपोजिशन में Aaplication Writing, Story Writing, Letter Writing, Essay Writing, ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। सो, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। Thanks for watching, have a nice day.